20 दिसंबर 1947, US Army Air Force के 2nd Lieutenant Charles Brown को एक Bombing Mission Assign किया जाता है इस Mission में उन्हें B-17 Flying Fortress से Bremen में स्थित Folk Wolf 190 Aircraft Production Facility पे Bombing करनी थी Bomb Run के दोरान जर्मन Flag Guns ने B-17 की Nose और 2nd Engine को बरबाद कर दिया 4th Engine में काफी हद तक डैमेज हो चुका था उपर से जर्मन Measure Smith BF-109 Fighters ने उन पे गोलियां बरसानी सुरू कर दी BF-17 जर-जर हालात में वहाँ से बच निकला लेकिन जमीन पे जर्मन Ace Fighter Pilot Franz Stigler ने B-17 को देख लिया वो अपनी प्लेन लेकर B-17 के पीछे लग गये जब उन्होंने B-17 को करीब जिदेखा तो उसकी बुरी हालत देख उनका इरादा बदल गया उन्होंने Charles को सरेंडर कर जर्मन Airfield में लैंड करने के इशारे दिये लेकिन Charles उनकी बात न मानकर अपने रीजन की तरफ बढ़ते रहे